बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये एंकर डिज़ाइन शेयर करूंगी जो कि बहुत इजीली हम बना सकते हैं और वो भी sleeves and daman पर पर्ल्स के साथ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये फैब्रिक है जिसको मैंने लिया है और इसकी हम मेजरमेंट कर लेते हैं कि ये sleeves के लिए मैं बना रही हूँ और इसकी मेजरमेंट जो है 13.5 इंच ले रही हूँ। और ये फेसिंग है और ये फेसिंग जो है ज़ीरो, इसको बोलते हैं ज़ीरो फेसिंग। ये मार्केट से बहुत इजीली मिल जाती है, आप इसको ज़ीरो फेसिंग बोलेंगे तो वो आपको दे देंगे। ये बारीक होती है थोड़ी सी, जो दूसरी वाली होती है वो थोड़ी मोटी होती है और वो आयरन जब करते हैं तो उस तरह से इजीली नहीं आयरन होती, तो ये बहुत इजीली बैठ जाती है। और इसकी लंबाई है 13.5 इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो हम 2.5 इंच ले रहे हैं। तो अब हम यहाँ पर इस फैब्रिक के ऊपर इसको पेस्ट कर देंगे। तो हमने एक्स्ट्रा हाफ इंच का फैब्रिक छोड़कर फिर इसको पेस्ट करना है। तो इस तरह से हमने इसको अच्छे से पेस्ट कर लेना है ताकि हमारी इजीली बैठ जाए। और ये आयरन बहुत अच्छे से होती है। ये देखिए दोनों साइड से जो है ना ये पेस्ट हो गई है। तो ये मेरा इंच टेप है, ये यहाँ से थोड़ा सा जो है ना टेढ़ा है, तो हम इसकी मेजरमेंट के लिए यहाँ से मेजर करेंगे। तो हमने हाफ इंच की मेजरमेंट कर लेनी है। हम यहाँ से लेकर तो 1 जो इंच के वहाँ पर निशान लगा के तो ये हमारा हाफ इंच हो जाएगा। हमने दोनों साइड से हाफ इंच की निशान लगा लेने हैं। इस तरह से हम रखेंगे और हाफ इंच का निशान लगा लेंगे। मेरा इंच टेप फ्रंट वाली साइड से ना थोड़ा सा टेढ़ा है, तो इस वजह से मैं आगे से निशान नहीं लगा रही। आप अपने इंच टेप से फ्रंट वाली साइड से रख के तो हाफ पर निशान लगा लीजिएगा। तो इस तरह से दोनों साइड से हम इसको मार्क कर लेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने निशान लगा लिए। अब हम जो निशान लगाए हैं उनको हम लाइंस के साथ ड्रॉ कर लेंगे स्केल के साथ। तो पेन के साथ भी कर सकते हैं, चौक के साथ भी कर सकते हैं। तो इस तरह से ये देखिए दोनों साइड पे जो निशान लगाए थे उन पर हम लाइंस लगा देंगे। तो ये लाइंस देखिए दोनों साइड पर लगा ली है। अब हम जो मीट वाला है वो मेजर कर लेंगे। तो ये मेरा तैयार होकर 1.5 इंच है, ठीक है। हमने इसके अंदर डिज़ाइन बनाना है। तो अब हम क्या करेंगे, जो लाइंस लगाई है वहाँ पर इंच टेप को रख के 2.5 इंच की मार्किंग करेंगे। इस पूरी लाइंस के ऊपर हम इसी तरह 2.5 इंच की मार्किंग कर लेंगे, निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से इस साइड से लगा लिए हैं, दूसरी साइड से भी सेम हमने ऐसे ही करना है, 2.5 इंच के निशान लगा लेने हैं।
तो इस तरह दोनों साइड पर मैंने इनके निशान लगा लिए। अब ये लीड है, तो कोई भी लीड लेकर आप इसके ऊपर जो है ना हम ट्रेस कर सकते हैं डिज़ाइन। तो इस तरह से मैंने जो निशान लगाया था उसके ऊपर रखकर इस तरह हमने लाइन लगा लेनी और ऊपर से हमने 5 सेंटीमीटर का छोड़ देना है। 5 सेंटीमीटर का छोड़कर फिर हमने यहाँ पर इस तरह से ट्रेस करना है डिज़ाइन को। तो ये देखिए इस तरह से हमने बनाना है। दूसरा भी जो हमने निशान लगाया था वो इसी तरह हम रखेंगे और इसके ऊपर ट्रेस कर देंगे। तो आप घर में कोई भी लीड हो उसको लेकर इस तरह से हम इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो इस तरह से ऊपर से 5 सेंटीमीटर का छोड़कर ये डिज़ाइन एक तरफ से बना लिया। तो दूसरी साइड से भी हम इसी तरह करेंगे कि हमने जो निशान लगाए थे उसी के ऊपर रखकर हम इसको ऊपर से 5 सेंटीमीटर का छोड़कर तो इस तरह हमने इस डिज़ाइन को बना लेना है। दोनों साइड से बनाने के बाद देखिए हमने जो मीट में रखा था वो हमारा डिज़ाइन जो है 2.5 पर ही आ रहा है। तो इस तरह से ये जो दूसरी लाइंस हैं इनको इग्नोर करना है। जो हमने लाइंस लगाई हैं डिज़ाइन की वो हमारा 2.5 पर तैयार हुआ है। अब जो हमने ऊपर रखा था 5 सेंटीमीटर का छोड़कर वहाँ पर हमने इसको डबल बनाना है डिज़ाइन को। तो हमने जैसे शेप नीचे वाली की दी हुई है ऐसे ही हमने इसी तरह रखकर पेन के साथ हाथ की मदद से इसको ट्रेस कर देना है। तो हमारी शेप इसी तरह राउंड में आ जाएगी। तो हमने आहिस्ता आहिस्ता से निशान लगाकर इसको ट्रेस करना है। तो फिर बाद में हमने इसको डार्क करके राउंड शेप बना देनी है। तो ये देखिए इस तरह से ये एक साइड से और दूसरी साइड से दोनों साइड से हमने इनको डबल लाइन के साथ डिज़ाइन को बना लेना है। तो ये देखिए इस तरह से ये डिज़ाइन बन जाएगा। अब यहाँ पर जो है मैं गोले का धागा यूज़ कर रही हूँ, ये मार्केट से बहुत इजीली अवेलेबल होता है। तो ये तीन मैं ले रही हूँ और इन तीनों को एक साथ जोड़कर धागों को तो हम बॉबिन में भर लेंगे। तो ये तीनों हमने एक साथ रखने हैं, तो इस बॉबिन के अंदर हमने इसको भर लेना है। तो इस तरह से जो है ना बॉबिन में मैंने ये तीनों धागे भर लिए हैं जो गोले का यूज़ किया है। तो बॉबिन को फिल कर लिया है इसके साथ। अब इसमें डालने से पहले ये छोटा सा पेच है जिसको हम लूज़ कर लेंगे। इससे ये है कि हमने जो धागे हैं ना, तीन धागे यूज़ किए हैं ना, तो वो हमारी खेंच नहीं लगेगी, ईजीली जो है ना बाहर आ सकेगा। तो हमने इसको लूज़ कर लिया और ऊपर जो है सिंगल धागा ही यूज़ करूँगी। अब ये डिज़ाइन जो मैंने फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है, अब हम इसके ऊपर रख के सिलाई कर लेंगे। तो जिस तरह से हमने इसका डिज़ाइन को बनाया है वैसे ही सिलाई करेंगे और ये हमने बैक साइड से सिलाई करना है जिस साइड पे हमने फेसिंग लगाई है। तो इस तरह से हम इसको आराम आराम से साथ साथ सिलाई करते जाएंगे, हाथ की मदद से राउंड करते जाएंगे और इस तरह से सिलाई कर लेंगे। इससे ये है कि हमारी शेप बहुत अच्छे से बनेगी और फ्रंट वाली साइड से भी बिल्कुल नीट डिज़ाइन आएगा हमारा।
जी, इस तरह से हमने ऐसे करना है। और एक बात का और ख्याल करना है कि हमने जो धागा बोबिन में भरा हो इतना होना चाहिए कि हमारा एक डिज़ाइन कंप्लीट हो सके, क्योंकि अगर हमारा डिज़ाइन मिड में टूट जाए धागा तो हमारा डिज़ाइन जो है वो ख़राब हो जाता है। फ्रंट वाली साइड से टूटा हुआ धागा आता है तो फिर हम दोबारा उसको जोड़ें तो वो इस तरह से नीट नहीं आता। तो हमने अगर नेक्स्ट दूसरा डिज़ाइन बनाना हो तो हम इसको जो है फिर से बोबिन को भर लेंगे ताकि हमारा डिज़ाइन ईजीली बन सके। तो इस तरह से हम इसको आराम आराम से हाथ की मदद से शेप देते जाएंगे, साथ साथ मूव करते जाएंगे और अपने डिज़ाइन को बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रंट वाली साइड से हो गया। अब हमने जो दूसरी लाइन है इसको भी इसी तरह से हमने बनाना है और साथ साथ सिलाई करते जाना है। तो हमने दोनों कर ली है। अब दूसरी जो हमने लगाई थी दूसरी साइड से, ऑपोजिट साइड से, वो भी हमने पहले एक लाइन को सिलाई करना है और फिर दूसरी को भी ऐसे ही। तो मैं इसमें गोले के तीन धागे यूज़ करके इस डिज़ाइन को बना रही हूँ। आप चाहे तो दो धागों का यूज़ करके भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं और चाहे तो नलकी लेकर भी हम उसके लिए हमें चार धागे यूज़ करने होंगे बॉबिन में भरने के लिए, तो उसके साथ भी हम इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो इस तरह से ये देखिए मैंने इनको सिलाई कर लिया और फ्रंट वाली साइड से ये देखिए इस तरह से मेरी आराम से शेप सारी जैसे मैंने डिज़ाइन बनाया था वैसे आई है। अब जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा था आगे से वो हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे आयरन के साथ इस तरह। तो अब हम इसकी हेमिंग कर लेंगे, क्योंकि ये कन्नी है तो हम इसको डबल फोल्ड नहीं करेंगे, हम इसको एक ही सिंगल फोल्ड करके इसकी हेमिंग कर देंगे, मतलब तो इस, इसकी हम तरपाई कर देंगे ताकि हम जो है इसको जोड़ सकें, और वो भी हम फेसिंग के साथ करेंगे। फ्रंट वाली साइड से हमारी इतनी नज़र नहीं आएगी ये। तो ये देखिए इस तरह से हमने फ्रंट वाली साइड से इसको जोड़ दिया है। तो ये देखिए इस तरह से ये नीट हो जाएगा डिज़ाइन। अब हम जो है इसके ऊपर पल्स लगा लेंगे। तो मैं इन पल्स का यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। तो हमने ये जो यहाँ पर डिज़ाइन है इनके ऊपर रख के इस तरह से ये पल्स लगा लूँगी। तो इसको हम सुई के साथ लगा लेंगे, नीडल के साथ। तो हम इसके इस तरह रखेंगे और छोटे पल्स भी लगा सकते हैं, बड़े भी लगा सकते हैं। आप ना भी लगाना चाहे तो नहीं लगा सकते, लगा सकते। तो इस तरह से हम कर लेंगे इसको। डबल हम लॉक लगाएंगे ताकि हमारा पल्स उतरे ना। तो इस तरह से हम इसको डबल लॉक के साथ जोड़ देंगे ताकि हमारा जो है ना बहुत इजीली और अच्छा लग सके। तो ये देखिए मैंने इनको यहाँ पर जोड़ दिया है। तो I hope मेरा ये डिज़ाइन आपको अच्छा लगा होगा और ये एंकर डिज़ाइन बहुत इजीली हम बना सकेंगे। अब हम इसकी साइड की सिलाई लगा लेंगे और साइड की सिलाई जो है मैं अपने हिसाब से ले रही हूँ, आप अपनी मर्ज़ी से ले लीजिएगा। तो ये मेरा इस तरह से डिज़ाइन तैयार हो गया है और मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को बेल के साथ सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।